Hello friends, welcome to Unacademy UGC NET channel. Unacademy UGC NET channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है मेरे दोस्तों। सभी को राम राम। कैसे हो मेरे मित्रों? पढ़ाई चल रही होगी, एग्जाम पोस्टपोन्ड हो गया है, लेकिन बढ़िया है, आपको दो एक महीने और मिल गए तो बहुत बेहतरीन कर सकते हो आप इसके लिए। तो मित्रों बढ़िया तरीके से मन लगा के पढ़ाई करो। जो यूनिट है आपकी People एंड Development वाली जो यूनिट है, उसमें कल की क्लास में अपन भूकंप की बात करी थी और भूकंप की उत्पत्ति के कारणों की व्याख्या अपन ने करी थी कि भूकंप की जो उत्पत्ति होती है वो कैसे कैसे होती है, किससे भूकंप की उत्पत्ति होती है, उन सब चीज़ों की चर्चा मैंने कल की क्लास में आप लोगों के साथ में करी थी। आज उसी क्रम में मैं आपको बढ़ता हूं आगे। तो मित्रों कुछ भूकंपों के भूकंप के उत्पत्ति के कारण के साथ में मैं इसके प्रकार बताऊंगा। भूकंप की उत्पत्ति के कारण के साथ में प्रकार। कई बार परीक्षा में प्रश्न यहाँ से पूछ लेता है कि <clears throat> जैसे खनन से जो भूकंप आता है उसे किस नाम से जानते हैं, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है। तो याद रखना मित्रों, ज्वालामुखी क्रिया से जो भूकंप आता है, ज्वालामुखी क्रिया से उत्पन्न भूकंप, ज्वालामुखी क्रिया से उत्पन्न भूकंप, तो ये तो सिंपल है, इसका नाम याद रखना, इसको ज्वालामुखी भूकंप कहेंगे। ज्वालामुखी भूकंप, इसे क्या बोलेंगे? ज्वालामुखी भूकंप बोलते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। जैसे सिंपल है ये, तो इसको तो याद करने में आपको कोई तकलीफ भी नहीं होगी। ज्वालामुखी क्रिया से आने वाला भूकंप क्या कहलाएगा? ज्वालामुखी भूकंप कहलाएगा। लेकिन अगर आपसे पूछे खनन क्रिया से उत्पन्न भूकंप, खनन क्रिया से उत्पन्न भूकंप, इसको कोलेपस बोलते हैं। खनन क्रिया से उत्पन्न भूकंप को क्या बोलेंगे? कोलेपस भूकंप या नियात भूकंप, या क्या बोलेंगे? नियात भूकंप, नियात भूकंप। याद रखना है, खनन क्रिया से जो भूकंप आता है उसको क्या बोलते हैं? कोलेपस भूकंप या नियात भूकंप बोलते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। और परमाणु विस्फोट से जो भूकंप उत्पन्न होता है, परमाणु विस्फोट से परमाणु विस्फोट से उत्पन्न भूकंप को क्या बोलेंगे? इसको बोलते हैं विस्फोटक भूकंप। विस्फोटक भूकंप, इसको विस्फोटक भूकंप बोला जाता है। ये आपको ध्यान रखना है, आपसे पूछा जा सकता है मित्रों। और बांधों के टूटने से जो भूकंप आता है, बांधों के टूटने से टूटने से उत्पन्न भूकंप, इसको बोलेंगे बांध जनित भूकंप। बांध जनित भूकंप, बांध जनित भूकंप बोलेंगे। यह आपको ध्यान रखना है। बांधों के टूटने से जो भूकंप आएगा उसे बांध जनित भूकंप बोला जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो याद रखना, भूकंप के आने से पहले, भूकंप के आने से पूर्व, आने से पूर्व, भूकंप के आने से पूर्व वायुमंडल में, वायुमंडल में कौन सी गैस की अधिकता हो जाती है? कौन सी गैस की अधिकता हो जाती है? ये परीक्षा में प्रश्न पूछता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। गैस की अधिकता हो जाती है, अधिकता हो जाती है, अधिकता हो जाती है, यह आपसे पूछा जा सकता है। तो मित्रों ये आपको ध्यान रखना है, रेडोन गैस की, कौन सी गैस की अधिकता हो जाती है? रेडोन गैस की, रेडोन गैस की, रेडोन गैस की, यह आपको ध्यान रखना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कि भूकंप के आने से पहले वायुमंडल में कौन सी गैस की अधिकता हो जाती है, तो आपको याद रखना है रेडोन गैस की अधिकता हो जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? अब भूकंप के आने से क्या-क्या परिवर्तन होते हैं? भूकंप के आने से होने वाले परिवर्तन, होने वाले परिवर्तन, भूकंप के आने से होने वाले परिवर्तन। मित्रों भूकंप के आने से होने वाले परिवर्तनों की अपन चर्चा करें तो कई बार परीक्षा में पूछता है कि भूकंप के आने से दरारें पड़ जाती हैं। पहली बात तो धरातल पर क्या पड़ जाती हैं? दरार पड़ जाती हैं, धरातल पर क्या पड़ जाती हैं? दराल, दरार पड़ जाती हैं, चटकन पड़ जाती हैं। ये आपको ध्यान रखना है। भूकंप के आने से धरातल पर क्या पड़ जाती हैं? दरारें पड़ जाती हैं। नदियों का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। नदियों का मार्ग क्या हो जाता है मित्रों? अवरुद्ध हो जाता है, याद रखना है। नदियों में बाढ़ें आने लगती हैं। नदियों में क्या आने लगती हैं? बाढ़ आने लगती हैं, आने लगती हैं। नदियों में बाढ़ आने लगती है, यह आपको ध्यान रखना है। परीक्षा में प्रश्न पूछते हैं ऐसे कि भूकंप की उत्पत्ति के निम्न में से कौन सा परिवर्तन नहीं है, ऐसा क्वेश्चन आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है। क्लियर है। भूसंकलन होता है, भूसंकलन होता है। भूकंप के आने से क्या होता है? पर्वतीय क्षेत्रों में क्या देखने को मिलेगा? भूसंकलन देखने को मिलेगा, यानी कि पर्वत की तलहटी से मलबा है ना नीचे की ओर गिरता है, यह आपको ध्यान रखना है। बड़े बड़े हिमनद टूटने लगते हैं, बड़े बड़े हिमनद टूटने लगते हैं, हिमनद टूटने लगते हैं, हिमनद का टूटना और बर्फ ही बर्फ का होना। जहाँ हिमनद ज़्यादा होते हैं वहाँ पे चारों ओर क्या फैल जाती है? बर्फ का फैलना, बर्फ फैल जाती है मित्रों, ये आपको ध्यान रखना है। इससे ये नुकसान होते हैं, बड़े बड़े हिमनद टूटेंगे तो जिन क्षेत्रों में, जैसे हिमालय क्षेत्र में भूकंप आता है तो मलबा है तो भूसंकलन होगा, बर्फ है तो बर्फ नीचे टूट टूट के गिरेगी, ये आपको ध्यान रखना है मित्रों, ध्यान रखना है। और झीलों का निर्माण होता है, झीलें बनती हैं, दलदली भाग का निर्माण होता है, दलदली भाग का निर्माण होता है, झीलों का निर्माण होता है, दलदली भाग का निर्माण होता है। कई स्थानों पर पानी सूख जाता है, कहीं पे पानी प्रकट होता है। कई स्थानों पर, कई स्थानों पर जल संकट उत्पन्न हो जाता है, जल संकट उत्पन्न, जल संकट उत्पन्न हो जाता है। पानी चला भी जाता है भूकंप से तो जल संकट उत्पन्न हो जाएगा, यह आपको ध्यान रखना है। और मित्रों समुद्री तटों का विनाश होता है, समुद्री तटों का कोमा बंदरगाहों का विनाश, बंदरगाह क्या हो जाते हैं? नष्ट हो जाते हैं। तो समुद्री तटों का विनाश और बंदरगाहों का विनाश होता है। समुद्र में आए भूकंप को सुनामी कहते हैं। समुद्र में आए भूकंप को, आए भूकंप को समुद्र में आए भूकंप को क्या कहेंगे? सुनामी कहते हैं। समुद्र में अगर भूकंप आता है तो मित्रों उसको क्या कहेंगे हम? उसको सुनामी के नाम से जानते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, समझ में है ना। और समुद्र तल नीचे धंस जाता है, समुद्र तल नीचे धंस जाता है भूकंप से, नीचे धंस जाता है। समुद्र तल क्या होता है? नीचे धंस जाता है। दोस्तों भूकंप आता है तो समुद्र तल क्या होता है? नीचे धंसता है। गहरी खा-, खाड़ियों का निर्माण, गहरी खाड़ियों का निर्माण होता है। गहरी खाड़ियों का, गहरी खाड़ियों का क्या होता है? निर्माण होता है। तो समुद्र तल के नीचे धंसने से क्या होता है? गहरी खाड़ियों का निर्माण होता है। यह आपको ध्यान रखना है, आपसे पूछा जा सकता है मित्रों, ये आपको ध्यान रखना है। कुछ अपन भूकंपों की बात करें तो जैसे 1737 में कलकत्ता का भूकंप विनाशकारी भूकंप माना जाता है। जैसे 1737 में कलकत्ता का भूकंप विनाशकारी भूकंप था। कलकत्ता का भूकंप, कलकत्ता का भूकंप ये एग्जाम में पूछ लेता है ये, तो याद रखना है इनको। 1737 का जो कलकत्ता में भूकंप आया वो बड़ा विनाशकारी और प्रलयकारी था, ये आपको ध्यान रखना है। अठारह सौ पिचासी, अठारह सौ पिचासी में याद रखना है कश्मीर का भूकंप विनाशकारी भूकंप था। कश्मीर का भूकंप विनाशकारी भूकंप था। 1905 में, 1905 में मेरे मित्रों कांगड़ा घाटी का भूकंप विनाशकारी भूकंप था। कांगड़ा घाटी का भूकंप बड़ा विनाशकारी भूकंप था, यह आपको ध्यान रखना है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। 2000 का भूकंप, 2000 में जो भूकंप आया वो उत्तराकाशी, उत्तराकाशी, उत्तराकाशी का भूकंप विनाशकारी भूकंप था। 2004 में लातूर और कोयना का भूकंप, लातूर व कोयना का भूकंप, कोयना का भूकंप, और इन्हीं से मित्रों लातूर और कोयना बांध का निर्माण हुआ। बांध का निर्माण, इसी भूकंप से बांध का निर्माण, लातूर और कोयना बांध का निर्माण है लातूर और कोयना में आए भूकंप। याद रखना है, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। लातूर और <clears throat> जो कोयना है इनमें जो भूकंप आया था उससे यहाँ पर बांधों का निर्माण हुआ है, यानी कि कृत्रिम जलाशयों का निर्माण हुआ है। तो मैंने अभी आपको बताया कई जगह जो पानी है वो चला जाता है और कई जगह पानी जो है मित्रों क्या होता है, प्रकट होता है। तो कई जगह तो ये संकट उत्पन्न कर देता है, जल संकट, और कई जगह ये जल को क्या देता है, बढ़ावा देता है। अब बात करेंगे भूकंप मापन, भूकंप का मापन, भूकंप मापन। इस भूकंप मापन की अपन चर्चा करें तो इसके मापने की दो स्केल है। भूकंप मापन की स्केल, सबसे पहले अपन बात करते हैं रिएक्टर स्केल की। रिएक्टर स्केल की ये स्केल सबसे इम्पोर्टेंट है। यहाँ से परीक्षा में प्रश्न अक्सर पूछा हुआ है। हर एग्जाम में नेट में भूकंप से अगर प्रश्न आता है ना तो यहाँ का प्रश्न तो एग्जामिनर जरूर जरूर आपको देता ही है। तो याद रखना है। पहली बात, रिएक्टर स्केल में जो संख्या होती है वो आपकी जीरो से दस के मध्य होती है, जीरो से दस के मध्य होती है, यानी कि संख्या जीरो से दस होती है। मैं आपको समझाऊंगा कैसे संख्या होती है जीरो से दस, इसकी बात करेंगे, समझ में आया ना। तो इसमें क्या होता है, इस रिएक्टर स्केल का मापन ऊर्जा के आधार पर होता है, ऊर्जा के आधार पर मापन, आधार पर, ऊर्जा के आधार पर मापन होता है। अर्थात जो वेव्स होती हैं, तरंग, उनके आधार पर इस रिएक्टर स्केल से हम भूकंप का क्या करते हैं मित्रों, मापन करते हैं। ये आपको ध्यान रखना है कैसे मापन करते हैं, इसकी चर्चा मैं आपके सामने कर रहा हूं। और इसकी खोज रिएक्टर ने की थी, चार्ल्स रिएक्टर ने, चार्ल्स रिएक्टर ने इसकी खोज की थी, इसलिए इसको रिएक्टर स्केल के नाम से जानते हैं। ये आपको ध्यान रखना है मित्रों। ये मात्रात्मक स्केल है। कैसी स्केल है? मात्रात्मक स्केल है। ये मात्रात्मक स्केल है, गुणात्मक नहीं है, मात्रात्मक स्केल है। ये भी आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछता है कि मात्रात्मक स्केल कौन सी है। अब इसमें क्या होता है, तरंगों का आयाम, तरंगों का आयाम, आयाम, तरंगों का आयाम मैं अभी समझा दूंगा क्या होता है तरंगों का आयाम। तरंगों के आयाम की बात करूं मैं तो तरंगों का आयाम क्या होता है, दस गुना होता है। पिछले अंक की तुलना में कितना होता है, दस गुना। जैसे ये पाँच है, ये छः है, ये सात है। अगर याद रखना यहाँ पे दस है तो यहाँ पे कितने गुना हो जाएगा, सौ, दस गुना। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो कितना हो जाएगा, एक हज़ार। याद रखना है कितना हो जाएगा, एक हज़ार। यानी कि पिछला अंक अगले अंक से दस गुना कम होता है, यह आपको ध्यान रखना है। तो इसमें तरंगों का आयाम इस अंक में कितना, पिछले अंक की तुलना में दस गुना, पिछले अंक की तुलना में कितना होता है, दस गुना। और इसमें भी कितना होता है, दस गुना। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये है तरंगों का आयाम। तो याद रखना है पिछले अंक की तुलना में अगला अंक तरंगों का आयाम कितना गुना बताता है, दस गुना बताता है। यह आपको ध्यान रखना है, परीक्षा में प्रश्न ऐसा पूछा जा सकता है। तो आपसे ऐसे पूछे कि दो भूकंप के केंद्र हैं ए और बी, वहाँ पे अंक हैं पाँच और छः, समझ में आया ना। तो यहाँ पे तरंगों का आयाम पिछले अंक से अगले अंक में कितना गुना होगा। अब आपको ऐसा ऑप्शन दे दे, ऐसा ऑप्शन दे दे दस गुना, बत्तीस गुना, चौंसठ गुना और बीस गुना, ऐसे आपको दे दे तो सही जवाब क्या होगा इसका, दस गुना। याद रखना है सही जवाब क्या होगा इसका, दस गुना। यानी कि पिछले अंक की तुलना में जो अगला अंक होता है वो तरंगों का आयाम कितना बताता है, दस गुना। अर्थात यहाँ पे ये पाँच है, यानी कि जो रिएक्टर स्केल जो है, जैसे ये अंक है इसमें अगर भूकंप पाँच के अंक से है या फिर छः या सात, अगर ये रिएक्टर स्केल का मापन है, यानी कि अगर उसकी ये फ्रीक्वेंसी आती है तो इसका मतलब है पिछले की तुलना में यहाँ पे कितनी गुना ऊर्जा मुक्ति हुई है, दस गुना। यानी कि यहाँ पे अगर दस हो रही है तो यहाँ पे कितनी हो रही है, सौ, याद रखना है। और यहाँ पे कितनी हो रही है, एक हज़ार, ये आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रकार से याद रखना है। तो तरंगों का आयाम कितना गुना होता है पिछले अंक की तुलना में, दस गुना होता है, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? तो तरंगों का आयाम पूछे तो दस गुना, लेकिन अगर यहां से ऊर्जा पूछ ले, ऊर्जा, ऊर्जा का आयाम, ऊर्जा का आयाम याद रखना है, ऊर्जा का आयाम। अगर ऊर्जा का आयाम पूछता है आपसे, तरंगों का आयाम पूछता है, जैसे पी तरंग है, एस तरंग है, तो ये आपको ध्यान रखना है इसका ऊर्जा का आयाम कितना होता है, बत्तीस गुना। ऊर्जा का आयाम कितना होता है, बत्तीस गुना, ये आपको ध्यान रखना है। बत्तीस गुना कैसे होता है समझ लो, जैसे पाँच छः सात, अब याद रखना है मैंने लिखा, ये लिखा तरंग और ये लिखा ऊर्जा।
तो तरंग तो कितनी होती है? दस गुना। ऊर्जा कितनी गुना होती है? बत्तीस गुना। ऊर्जा मुक्त कितनी होती है? बत्तीस गुना। यहाँ पे अगर ये जीरो है तो यहाँ पे अगले अंक में ये कितनी होगी? दस। लेकिन यहाँ पे अगर ये जीरो है तो ऊर्जा अगले अंक में कितनी होगी? बत्तीस। ये आपको ध्यान रखना है। ऊर्जा कितनी गुना होगी? बत्तीस गुना। यह आपको ध्यान रखना है। तो पिछले अंक की तुलना में अगला जो अंक होता है वो तरंगों का आयाम तो दस गुना और ऊर्जा का आयाम कितना गुना बताता है? बत्तीस गुना। अब आपसे ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे मैंने ये लिखा, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है मित्रों कि जैसे दो भूकंप के केंद्र हैं ए और बी, समझ में है ना, ए और बी, ये दो भूकंप के केंद्र हैं। तो अब और दोनों का केंद्र ऐसे शो कर दे, इन दोनों को पाँच और छः से इंगित किया गया है। तो अब जो पिछला अंक है उससे अगले अंक में ऊर्जा का आयाम कितना होगा? ए दस गुना, बी बत्तीस गुना, सी चौंसठ गुना और डी दे दे आपको एक सौ अट्ठाईस गुना। तो सही आंसर क्या होगा? बत्तीस गुना। यह आपको ध्यान रखना है, या इस प्रकार से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो यह आपको ध्यान रखना है। अब ये जो रिएक्टर स्केल है इसकी आगे की बात करूं तो इस पे जो कार्य होता है वो लोग के आधार पर गणना होती है, लोग के आधार पर कार्य करती है, लोग के आधार पर कार्य करती है। तो अब ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सी स्केल लोग के आधार पर कार्य करती है, यह आपको ध्यान रखनी है। इसमें वस्तुनिष्ठता होती है, परिणाम में क्या होती है? वस्तुनिष्ठता होती है, यह आपको ध्यान रखना है। वस्तुनिष्ठता का मतलब है परिणाम इसमें सही सही पता लगता है, सही सही पता चलता है, परिणाम का इसमें सही सही हमको पता चलता है, यह आपको ध्यान रखना है। आपसे परीक्षा में प्रश्न ये पूछा जा सकता है मित्रों, क्लियर है। अब आपको याद रखना है मित्रों, यहाँ से कई चीजें हैं। अब वस्तुनिष्ठता का मतलब सही सही, लोग का मतलब, लोग का मतलब गणितीय पद्धति, गणितीय पद्धति, एक प्रकार से गणितीय पद्धति, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये स्केल आपकी कौन सी है? ये है आपकी रिएक्टर स्केल, ये आपको ध्यान रखना है। एक स्केल आपके है मर्केली स्केल है। तो मर्केली स्केल की अगर मैं आपके सामने चर्चा करूं, मर्केली स्केल, तो मर्केली स्केल है ना, ये अनुभव के ऊपर आधारित है, अनुभव पर आधारित है।
अनुभव पर आधारित है और ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, याद रखना है, अनुभव पर आधारित है और ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है मर्केली स्केल, ये आपको ध्यान रखना है मित्रों। लेकिन इसमें एक चीज़ याद रखना है, इसमें जो संख्या होती है वो होती है एक से बारह तक, ये अब बस आपको ध्यान रखना है, एक से बारह तक होती है, उसमें संख्या होती है एक से नौ और इसमें होती है एक से बारह। ये होती है आत्मनिष्ठ। आत्मनिष्ठ, आत्मनिष्ठ का मतलब अनुभव पर आधारित। तो इसमें जो परिणाम होते हैं वो सार्थक प्राप्त नहीं होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। सबसे इम्पोर्टेंट ये है रिएक्टर स्केल, और इसमें भी सबसे इम्पोर्टेंट ये है जो मैंने बताया आपको दस गुना और बत्तीस गुना, ये आपको ध्यान रखना है। ऊर्जा का आयाम इसमें बत्तीस गुना होता है और याद रखना है आपको ऊर्जा का आयाम इसमें बत्तीस गुना होता है, जबकि मेरे मित्रों इसमें जो आपके तरंग का आयाम होता है वो दस गुना होता है, ये आपको ध्यान रखना है। क्लियर है? ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें, ये याद रखना है आपको। तो यहाँ से जो क्वेश्चन पूछे कि जैसे कौन सी गैस निकलती है भूकंप के आने से पहले, वायुमंडल में कौन सी गैस का संचार हो जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। रेडोन गैस का हो जाता है, रिएक्टर स्केल से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और एपी सेंटर क्या होता है, फोकस क्या होता है, यहाँ से ज़्यादा इसमें आपसे डिटेल में ऐसे नहीं पूछेगा, जीके के हिसाब से क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे। तो ज़्यादा डेप्थ में आपको ऐसे जाने की आवश्यकता नहीं है कि मैं आपको पूरी ज्योग्राफी करा दूं और आपको ऊपर ऊपर से जाए। तो ये चीज़ ईपी सेंटर क्या है, फोकस क्या है, और आपके समभूकंप रेखा क्या है, सबभूकंप रेखा क्या होती है, ये आपको ध्यान रखना है। और कौन सी तरंग तरल ठोस गैस तीनों से गुजरती है, कौन सी ठोस से गुजरती हैं, तो इस प्रकार से आपसे यहाँ से क्वेश्चन बनने की पूरी पूरी संभावना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ज़्यादा इसमें घुसने की आवश्यकता नहीं है। अक्सर अगर मैंने पुराने पेपरों का अवलोकन किया है तो ज़्यादातर रिएक्टर स्केल से क्वेश्चन पूछता है और ईपी सेंटर पूछा हुआ है, फोकस पूछा हुआ है आपसे, सह भूकंप रेखा पूछी हुई है और ये सम भूकंप रेखा आपसे पूछी हुई है। यहाँ से ये क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है। एक बार ये निपात और कोलोपस भी पूछा हुआ है कि खनन क्रिया से उत्पन्न भूकंप को क्या कहते हैं, तो याद रखना उसको निपात या कोलोपस के नाम से जानते हैं। ये क्वेश्चन आपसे पूछे हुए हैं। तो मित्रों इतना ही आपको ज्ञान रखना है इसका भूकंप और ज्वालामुखी में से, और ज़्यादा इसमें पीएचडी करने की प्रयास मत करना क्योंकि आपका पेपर जो फर्स्ट है उसके लिहाज से ये सफिशियंट है, ये आपको ध्यान रखना है। अगले पार्ट में अपन एनवायरनमेंट में अपन करेंगे पोल्यूशन की बात करेंगे, प्रदूषण की बात करेंगे, और प्रदूषण में भी अपन है ना जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण, इनकी अपन चर्चा करेंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है। और अगर कोई विद्यार्थी आप में से स्कूल लेक्चरर ज्योग्राफी से तैयारी करना चाहते हैं तो मेरा सात मई को ही बैच शुरू हुआ है। आप ज्वाइन कर सकते हैं। रेफरल कोड के रूप में आप राजेंद्र टेन यूज करें। और कैसे कोर्स लेना है, unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लेना। नेट के सेक्शन में आपको जाना है, नेट के सेक्शन में जाकर फीस मॉड्यूल आप सेलेक्ट कर लेना। छः महीने जुड़ना है, बारह महीने जुड़ना है और एंटर रेफरल कोड में यहाँ पे मेरा नाम डालना है राजेंद्र शर्मा, यानी कि राजेंद्र शर्मा नहीं, राजेंद्र टेन आपको डालना है, राजेंद्र टेन। मित्रों याद रखना है, राजेंद्र टेन डाल के आप इसको अप्लाई जरूर करना। अप्लाई करने के बाद में फीस में दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है मित्रों, तो इस प्रकार से आप ये ज्वाइन कर सकते हैं। आप चाहो पढ़ना जुड़ के तो आप कर सकते हैं। इसी फीस में आपको पेपर फर्स्ट भी कंप्लीट मिलेगा। और पेपर फर्स्ट जो आपका है इसमें मैं आपको लगभग लगभग सी यूनिट बहुत बढ़िया तरीके से करवा दूंगा, जिससे आपका सवाल गलत नहीं होगा। और डेली पाँच बजे शाम को मेरी लाइव क्लास चलती है, इसमें पाँच से छः और छः से सात, तो वो फ्री unacademy पे क्लासें हैं, वो भी आप देख सकते हैं। एक में मैं आपको आपके जीके जीएस में इसमें पॉलिटिकल के क्वेश्चन भी आते हैं, तो वो भी मैं आपको एक पॉलिटिकल की दस पंद्रह बीस क्लास में मैं आपको करवा दूंगा। तो वो क्लास भी आप unacademy फ्री जो सेशन है उसमें आप देख सकते हैं, जुड़ सकते हैं और क्लासों का भरपूर आनंद ले सकते हैं। इसी के दिन, इसी के साथ में आप सभी का दिन शुभ रहे। विश ऑल the best मित्रों, बाय।